साथियों, खेलों के प्रती पिछली सरकारों का जो रवया रहा है, उसका एक जीता जाकता सबूद, कौमम वेल्थ खेलों के दोरान हुआ गोटाला था। जो खेल प्रतियोगी था, विश्व में भारत की धाग जमाने के काम आ सकती थी, उसी में गोटाला कर दिया गया। हमारे गाव, देहात के बच्चों को खेलने का मोखा मिले, इसके लिए पहले एक योजना चला करती थी, पंचायत, युवा, क्रिडा और खेल अब्यान। का नाम बदल कर, राजी उगादी खेल अभ्यान कर दिया गया। इस अभ्यान में भी फोकस सिरफ नाम बदलने पर था, देश में स्पोर्ट इंफ्रास्ट्रेक्टर विक्सित करने पर जोड़ नहीं दिखाया गया। पहले गाँ हो या शहर, हर खिलाडी के सामने सबसे बड़ी चुनोती थी, कि उसे स्पोर्ट की प्रैक्टिस के लिए घर से बहुत दूर जाना पड़ता था, इस पे खिलाडियों का बहुत समय निकल जाता था, कई बार दूसरे सहरों में जाकर रहना पड़ता था, बहुत से विवातों इस वजह से अपना पैंशन तक, इस प्रकार का जो उनका पैशन था, उनको करने का जो मूर था, उसको भी छोड़ने के लिए मजबूर हो जाते थे, हमारी सरकार आज खिलाडियों की इस दस्व को पुरानी चनोत का भी समाधान कर रही है, अर्बन स्पोर्ट इंफ्रास्रक्टर के लिए जो योजना थी, उस बैभी पहले की सरकार ने 6 साल में जरिप 300 करोण रुपे खर्च की है, जबकि खेलों इंडिया भ्यान के तह हमारी सरकार स्पोर्ट इंफ्रास्रक्टर पर करीब करीब 3,000 करोण रुपे खर्च कर चुकी है, बढ़ते हुए स्पोर्ट इंफ्रा की वज़े से अब जादा खिलाडियों के लिए खेल से जुड़ना आसान हो गया है, मुझे संतोष है कि अब तक खेलों इंडिया गेम् आधिक अथलेट्स हिस्सा ले चुके हैं, इसमें भी डेड़ हजार खेलों इंडिया एथलेट्स की फैचान करके उन्हें आर्थिक मदद भी दी जा रही है, इन्हें आधुनिक स्पोर्ट एकडेमिज में टॉप क्लास ट्रेडिंग भी दी जा रही है, नव वर्ष पहले क इस वर्ष का केंद्रिय खेल बजेट भी तीन गुणा बढ़ाया गया है, आज गाओं के पास भी आधुनिक स्पोर्ट इंफ्रसक्टर विक्षित हो रहा है, देश के दूर सुदूर में भी अब बहतर मैदान, आधुनिक स्टेडियम, आधुनिक ट्रेनिंग फैसलिटिज बनाई जा रही है, यूपी में भी स्पोर्स प्रोजेक्ट पर हजारों करोड रुपे खर्च किये जा रहे हैं, लखनओ में जे पहले से सुविदाएं थी, उनका विस्तार किया गया है, आज वारानसी में सीग्रा स्टेडियम आधुनिक अवतार में सामने आ रहा है, यहा खेलो इंडिया प्रोग्राम के तहत ही लालपूर में सिंथेटिक होकी मैदान, गोरोगपूर के वीर बादूर सी स्पोर्ट स्कॉलेज में मल्टी परपस हॉल, मेरट में सिंथेटिक होकी मैदान और सहारनपूर में सिंथेटिक रणिंग ट्रेक के लिए भी मदद दी गई हैं आने वाले समय में खेलों इंडिया प्रोग्राम के तहट ऐसी ही सुविधाओं का और विस्तार किया जाएगा साथियों हमने इस बात पर भी फोकस किया है कि खिलाडियों को जादा से जादा प्रतियोगिताओं में हिस्सा लेने का आउसर मिले जितना जादा खिलाडी स्पोर्ट्स कंपडिशन्स में हिस्सा लेते हैं उतना ही उनका लाब होता है उनका टैलेंट निखरता है उन्हें ये भी पता चलता है कि हम कितने पानी में हैं, हमें अपना खेल और कहां सुधार ना है, हमारी कमिया क्या है, गलतिया क्या है, चुनोतिया क्या है कुछ साल पहले खेलो इंडिया स्कूल गेम्स की सरुवात के पीछे एक बड़ी वज़े ये भी थी, आज इसका विस्तार खेलो इंडिया उनिवर्सिटी गेम्स और खेलो इंडिया विंटर गेम्स तक हो चुका है, देश के हजारों खिलाडी इस प्रोग्रेम के तहस्त रहे हैं, और अपनी प्रतिभा के बल पर आगे बढ़ रहे हैं, और मुझे तो खुछी है, भारती की जनता पार्टी के अनेक साउसत, साउसत खेल प्रतिक की उगीता चलाते हैं, उसमें हज़गरों की तादाद मेरीके एक साउसत यक्षेत्र में, नवजवान, बेटे-ब और सो में कई अन्तराष्टिय प्रतिक उगीता हों में, हमारे खिलाडियों ने स्ट्रेस्ट प्रोदर्शन किया है, यह दिखाता है कि भारत के युवान, हमारे खिलाडियों का आत्मविश्वास आज कितना बुलंध है